नमस्कार दोस्तों स्वागत आप सबीका दोस्तों 13 माई को आए चुनावी नतीजों के बाद लोगसभा के चुनाव का घमासान का अंत हो चुका है और एक बार फिर से बीजेपी और नरेंदर मोदी ने परचंड बहुमत के साथ सक्ताव में वापसिक कर लिया है और वहीं द में बना रहा है चुनाव से पहले लगातार इवियम पर सवाल उठाने वाले नेताओं ने चुनावी नतीजों के बाद चुनावी आयो की काबिलियत और इवियम पर सवाल नहीं उठाया है लेकिन इवियम को लेकर अब एक और सवाल जोर पकड़ रहा है जी हाँ दोस्तों क्या आप इस सवाल का जवाब जानते हैं अगर नहीं जानते तो चलिए दोस्तों हम आपको बताते हैं EVM से जुड़े हुए सभी सवालों के जवाब दोस्तों उससे पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी वीडियो पर लाइक कर दें शेर कर दें क्योंकि आपका लाइक और आपका शेर हमारी मेनत का फल होता है साथ ही वीडियो के नीचे दिएगे लाल बटन पर जाकर चैनल को सस्क्राइब कर बैल आइकन को ओन कर लीजिए ताकि आपको ऐसी ही अच्छी अच्छी खबरें मिलती रहें तो दोस्तों मतदान के बाद इवियम का क्या होता है ये सवाल सभी के मन में कभी ना कभी जरूर उठ जाता है इसका जवाब हम आपको बताएंगे लेकिन उससे पहले हम आपको थोड़ा सा पीछे लेकर चलते हैं मतदान खतम होते ही इवियम को कड़ी सुरक्षा के बीच स्ट्रोंग रूम में ले जाया जाता है यहाँ पर इवियम को बिना रोशनी के रखा जाता है जहाँ पर इवियम रखी जाती है वहाँ पर किसी भी किसम का इलेक्ट्रोंग डिवाइस नहीं होता एक बार मतदान की परकरिया पूरी होने के बाद कई कागची परकरियाओं को पूरा किया जाता है उमीदवार को वीजेता घोशित करने के बाद EVM को एक बार फिर से strong room में रख दिया जाता है और room को बंद कर एक बार फिर से उसे seal कर दिया जाता है ये परकरिया उमीदवारों के परतिनिदी की मोजूदकी में की जाती है और इसके बाद उनके हस्ताक्सर भी लिये जाती है और वहीं चुनावी नतिजों की घोशना के बाद उमीदवारों की घोशना कर दी जाती है वीजेताओं की घोशना कर दी जाती है वीजेताओं की घोशना होने के बाद इवियम को पूरी सुरक्षा के बीज स्टोरोज रूम ले जाया जाता है इसके बाद चुनाओ आयो की इंजिनियर इवियम की जांच करते हैं और कई चड़नों में इसकी जांच की जाती है और दोस्तों 45 दिन तक यदि कोई उमिदवार दोवारा मत करना के लिए आवेदन नहीं करता है तो चुनाओ आयो कोट से लिखित आदेश लेकर इवियम में स्टोर डेटा को डिलिट कर देता है और इसकी जांच की पूरी परकरिया होने के बाद यदि सब कुछ ठीक पाया जाता है तो इवियम को दूसरे मतदान के लिए तकनीकी रूप से सक्षम घोशित कर दिया जाता है इसके बाद जरूदत के मुताविद इवियम को मतदान के लिए किसी भी जगह भेज दिया जाता है इसके साथ ही आपको बता दे दोस्तों की चुनाओं में इस्तमाल किये जाने वाले कुल इवियम का 20% रिजो के रूप में रखा जाता है ताकि तक्निकी दिक्कत होने पर एक्ष्टा इवियम से काम चलाया जा सके और दोस्तो इसी बीच अगर कोई इवियम खराब हो जाती है तो उसे पूरी सुरक्षा के अंदर नश्ट कर दिया जाता है दोस्तो आपको ये जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट करके बताएं साथ ही वीडियो पर लाइक करें शेर करें और वीडियो के नेचे दिये गए लाल बटन पर जा गए चैनल को सस्क्राइब कर तो बैल आइकन जुरूर दबा लें ताकि आपको ऐसी अच्छी अच्छी कबरें और मिलते रहें जैहिन दन्यवाद